मित्रों, मानव समाज आदिकाल से ही अपने आसपास के वातावरण को खुशनुमा बनाने के लिए अलग-अलग प्रकार की खुशबुओं का इस्तेमाल करता रहा है। vastushastra में भी इसके इस्तेमाल का विशेष महत्व बताया गया है। इस मामले में प्रकृति ने भी हमारी खूब मदद की है और हमें अलग-अलग प्रकार के सुगंधित पेड़ पौधे, जड़ी बूटियाँ, फल फूल उपहार में दिए हैं और इनके माध्यम से तरह-तरह की सुविधाएं भी और सुगंध भी हमें प्रदान होती रहती हैं। इनमें से कुछ विशिष्ट सुगंधियों का उपयोग विश्व की लगभग सभी संस्कृतियों में अलग-अलग आयोजनों पर किया जाता रहा है। प्राचीन काल में राजा महाराजाओं द्वारा अपने महल, वस्त्रों, अलग-अलग कक्षों, मुख्य द्वार इत्यादि पर अलग-अलग अवसरों के अनुरूप इत्र एवं सुगंधित तेलों के प्रयोग का वर्णन मिलता है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि किसी खुशबू विशेष का प्रयोग करके आप अपने आसपास के वातावरण को सजीव बना सकते हैं। vastushastra के अनुसार गेंदा, पियूनिया या फिर अन्य पीले फूलों को विवाह योग्य कन्याओं के कक्ष के सामने सजाने से उनके विवाह के अच्छे प्रस्ताव आते हैं। इसी प्रकार से अमन, शांति और प्रेम का प्रतीक गुलाब अपनी मादक सुगंध से मलिनता को दूर करता है, स्वभाव में मिठास घोलता है एवं अपनेपन का एहसास दिलाता है। घर या परिसर में अलग-अलग प्रकार की खुशबुओं का इस्तेमाल करके उसके ऊर्जा स्तर में वृद्धि की जा सकती है और उस घर में नकारात्मक ऊर्जा की उपस्थिति, मात्रा और हानिकारक प्रभाव को नियंत्रित और परिवर्तित किया जा सकता है। इसी प्रकार से व्यावसायिक भावनाओं में हानिकारक ऊर्जा के मार्ग को बदल करके उसके स्थान पर नई और मनोवांछित ऊर्जा को बनाए रखने में भी अलग-अलग प्रकार की खुशबुओं का अपना महत्वपूर्ण स्थान है। जैसे सुबह की पूजा अर्चना के लिए चंदन, गुलाब इत्यादि की भीनी-भीनी खुशबू वाली धूप और अगरबत्ती का प्रयोग ज़्यादा अच्छा रहता है आप अगर करते हैं तो। घर के अंदर देसी घी के दिए जलाने से भी सात्विक और नैसर्गिक ऊर्जा मिलती है, जो कि वहां रहने वालों के लिए अनूठी होती है। सुबह की पूजा के समय मोगरे और लेवेंडर की तीखी खुशबू वाली धूप अगरबत्तियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि मोगरे की तेज खुशबू में मस्त करने वाला प्रभाव होता है। इसीलिए दुल्हनों का गजरा मोगरे के फूलों का बनाया जाता है। सुबह की पूजा में जब आप मोगरा या फिर लेवेंडर की खुशबू वाली धूप अगरबत्तियों का प्रयोग करेंगे तो उसके प्रभाव से आपकी इच्छा आराम करने की हो सकती है और सुबह का समय होता है फ्रेश होकर के नए काम के लिए तैयार होने के लिए। इस खुशबू का रोजाना इस्तेमाल आपको आलस्य और निद्रा का एहसास दिला सकता है। इसीलिए किसी भवन, खास करके औद्योगिक इकाई में जहां कई लोग एक साथ मशीनों इत्यादि पर कार्य करते हों, वहां इन खुशबुओं का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सायंकालीन पूजा में इनका प्रयोग किया जा सकता है। इसी प्रकार से किसी घर के सदस्य यदि किसी कारणवश तनाव या डिप्रेशन का अनुभव करते हों तो घर में हर हफ्ते में कम से कम एक बार हवन सामग्री को जलाने और घर से सभी हिस्सों में धुनी देने से राहत मिलती है। हवन सामग्री के विकल्प के रूप में लोहबान या गुग्गल का प्रयोग किया जा सकता है। घर में यदि कोई जगह ऐसी हो जहां धूप न पहुंचती हो तो उस स्थान को कपूर की टिकिया रख करके सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण किया जा सकता है। vastushastra के अनुसार आवासीय या व्यावसायिक भवन बनाने के लिए भूखंड का चयन करते समय इस बात का ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि उस पर बनने वाला भवन पूर्व या उत्तरमुखी हो, क्योंकि इस स्थिति में भवन और उसमें रहने वाले सभी प्राणियों को पूर्व और उत्तर से आने वाली सकारात्मक ब्रह्मांडीय ऊर्जा की प्राप्ति होगी तथा उसका जीवन सुखमय रहेगा। आपका घर यदि पूर्व या उत्तरमुखी न हो तो इस दिशा में खाली छोड़ी गई जमीन पर या जगह पर तुलसी के पौधे लगा दीजिए ताकि दोनों तरफ से सकारात्मक दिशाओं को और अधिक शुद्ध ऊर्जा प्राप्त हो सके। इस स्थान पर श्यामा यानी कि काली तुलसी का प्रयोग ज़्यादा बेहतर होता है। यह एक वैज्ञानिक तथ्य है कि वायु जब औषधीय पौधों के बीच होकर के गुजरती है तो उसके जीवनदायी ऊर्जा के प्रभाव में वृद्धि हो जाती है। यह शोधित और सुगंधित वायु जब घर के आंगन, ड्योढ़ी, लॉबी इत्यादि स्थानों तक पहुंचती है तो वहां रहने वालों का स्वास्थ्य उत्तम होने लगता है। तुलसी के पौधों में मरकरी या फिर पारा नामक सूक्ष्म तत्व पर्याप्त मात्रा में विद्यमान रहता है, जो इस सृष्टि का सबसे भारी तत्व है और इसमें नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करने की अद्भुत क्षमता होती है। पारे के शिवलिंग, पिरामिड, माला, अंगूठी इत्यादि दुष्ट ग्रह नक्षत्रों के प्राणघातक और नकारात्मक प्रवाह को समाप्त करके सुख समृद्धि का मार्ग प्रशस्त करते हैं। यही पारा तुलसी के पौधे का एक मूलभूत सूक्ष्म तत्व होता है। मिट्टी की प्राकृतिक खुशबू ने सृष्टि में कुछ उपयोगी गुण प्रदान किए हैं। हमारे आसपास नैसर्गिक खुशबुओं की कमी नहीं है, जैसे मिट्टी पर बारिश की बूंदों से उत्पन्न भीनी भीनी खुशबू हर प्रकार के तनाव को दूर करने का अद्भुत गुण रखती है। ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी नक्सीर फूटने पर मिट्टी को पानी में भिगो करके सुंघा दिया जाता है। ओस पड़ने के बाद सुबह के समय खेतों से उठने वाली प्राकृतिक खुशबू आंखों की रोशनी बढ़ाने और शिथिलता दूर करने में सक्षम है। अलग अलग प्रकार की खुशबुओं और उनके उपयोग पर शोध कर चुके ब्रिटिश शारीरिक क्रिया विज्ञानी डॉक्टर एडवर्ड बैच के अनुसार फूलों की खुशबू में वह गुण है जो एक प्राकृतिक औषधि की तरह नुकसान पहुंचाए बिना हर प्रकार के रोगों को ठीक करने में सक्षम है। भारतीय परंपरा में प्राचीन काल से ही प्रियजनों को पुष्प गुच्छा भेंट करना, बुके के रूप में फूलों पत्तियों को सजा करके देना, किसी अति विशिष्ट व्यक्ति को सम्मान स्वरूप फूलों का गुच्छा भेंट करना इत्यादि प्रचलित रहा है। vastushastra की शब्दावली में केवल उन सुगंधों की ही सिफारिश की जाती है जो प्रथम प्रभाव में आपके मन को अच्छी लगें। जिस सुगंध से आपको एलर्जी हो या जो आपके मन को न भाती हो उससे दूर रहना ही बेहतर होता है। हो सके तो तीव्र खुशबुओं का प्रयोग करने से बचें और भीनी भीनी सुगंधों का प्रयोग करें, ज़्यादा बेहतर रहता है। तो इस प्रकार से खुशबू का प्रयोग करके भी आप अपने घर के वातावरण को शुद्ध बना सकते हैं और माहौल को पॉजिटिव बना सकते हैं, जो कि आपके सफलता में बहुत ही कारगर रूप से कार्य करेगी। तो ये आज की वीडियो रही जो कि वास्तु टिप्स रहा आपके लिए सुगंध से रिलेटेड। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। लाइक कर दीजिए वीडियो को, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को मिल सके। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें। प्रेम से कमेंट में लिखें ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।